Hello everyone, welcome to Study Shelter. दोस्तों, जैसा कि आपको मालूम है, बिहार शिक्षक बहाली का जो एग्ज़ाम है उस एग्ज़ाम के सिलेबस में Ncert और बीटीसी को क्लियरली मेंशन किया गया है। तो ऐसे में जो है Ncert का बुक काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है इस एग्ज़ाम के लिए, और इसी को ध्यान में रखते हुए हम लोगों ने Ncert के ऊपर का जो हर क्लासेज है उसके इम्पॉर्टेंट बुक को हम लोगों ने डिस्कस किया है। और अभी तक हम लोगों ने Class 4 और 5 का जो ईवीएस है उसे हम लोगों ने कंप्लीट कर लिया है। क्लास 6 का जो साइंस का बुक है उसको हम लोगों ने लगभग कंप्लीट कर लिया है, और आज हम लोग क्लास 7 के साइंस को की शुरुआत कर रहे हैं। इसमें हम लोग करेंगे क्या कि इसके जो हर एक चैप्टर है उस चैप्टर के कॉन्सेप्ट को पहले समझ लेंगे और उसके बाद उससे रिलेटेड mcq भी देखेंगे। उसकी चैप्टर में जो भी मतलब इम्पोर्टेंट पॉइंट होंगे, जो भी एग्ज़ाम के अकॉर्डिंग जो हमारा इम्पोर्टेंट है, उन सभी को हम लोग पहले एक बार देख लेंगे, डिस्कस कर लेंगे। उसके बाद उससे रिलेटेड जो भी एग्ज़ाम में क्वेश्चन बन सकते हैं उन सारे क्वेश्चन को भी हम लोग देखेंगे। इस ये जो बुक है क्लास 7 का, इसमें टोटल जो है वो 18 चैप्टर है, और जिसमें कुछ जो है आपके फिजिक्स के हैं, कुछ आप के जो है वो बायो के हैं, और कुछ ईवीएस के हैं। तो फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायो और ईवीएस, ये चार टॉपिक जो है आपको यहाँ से कंप्लीट हो जाएगा। और इससे रिलेटेड क्वेश्चन जो है मतलब हर एक चैप्टर से का जो क्वेश्चन होगा वो हम लोग वीडियो के अंत में देखेंगे। तो ओवरऑल अगर देखा जाए तो ये सेशन आपके लिए जो है काफ़ी फ़ायदेमंद होने वाला है और आपको एग्जाम में काफ़ी हेल्प भी करेगा। तो आइए इस सेशन की शुरुआत करते हैं। देखिए, जो पहला चैप्टर है क्लास 7 साइंस का, वो है आपका जल और जंगल। ये दोनों जो पॉइंट टॉपिक है वो काफ़ी इम्पोर्टेंट हो जाते हैं, ना सिर्फ आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बल्कि आप, आपके जीवन के लिए भी ये काफ़ी इम्पोर्टेंट है। जल का महत्व तो आप जानते ही हैं कि जल को जीवन बोला जाता है, जल ही जीवन है और इसमें कोई दो राय नहीं है। जल जो है हम लोग पीने से लेकर, पीने में तो ये हेल्प करते ही हैं, इसके अलावा हम लोग जो भोजन ग्रहण करते हैं उस भोजन को बनाने में भी जल की आवश्यकता होती है, उस भोजन के उत्पादन में भी जल की आवश्यकता होती है, और पौधे जो इस भोजन जो पौधे जो हमें भोजन प्रदान करते हैं उन पौधों के भोजन के लिए भी जो है जल की आवश्यकता होती है। अर्थात वो जीव हो, जंतु हो, पेड़ पौधे हो, कोई भी हो, जल का महत्व जो है हर एक के जीवन में है। और इसी कारण जो है आज के टाइम में मानव पृथ्वी पे जल का संरक्षण तो कर ही रहा है, साथ ही इस जल की खोज के लिए जो है अंतरिक्ष में भी कई ग्रहों पे इसकी खोज कर रहा है।
और देखिए, जल का महत्व बताने की कोई आवश्यकता नहीं है, क्योंकि जल जो है कितना इम्पोर्टेंट है वो हम सब जानते हैं। और इसी के संरक्षण के लिए प्रतिवर्ष जो है वो 22 मार्च को विश्व जल दिवस मनाया जाता है। और ये जो है मनाया जा रहा है 1993 से। 1993 से जो है विश्व जल दिवस मनाया जाता है। इसका जो घोषणा था वो हो गया था 1992 में ही, वो कर दिया गया था यूएन के द्वारा कि हम लोग जो है विश्व जल दिवस मनाएंगे। लेकिन पहला जो विश्व जल दिवस है वो 1993 में मनाया गया था। और एक हर साल जो है इसका एक अपना एक थीम होता है, ठीक है। जैसे इस वर्ष का जो थीम है जो 2023 का है, उसका जो थीम है वो है आपका accelerating change to solve the water and sanitation crisis. इसका मतलब ये है कि जो वाटर और सैनिटेशन क्राइसिस है उसकी सॉल्यूशन को जो है हम लोग लाने के लिए, उस चेंजेस को लाने के लिए हम लोग और भी चीज़ें एक्सेलरेट करेंगे, इसका और भी सॉल्यूशन खोजेंगे। इसका मतलब ये है कि आज के टाइम में जो है हमारा वाटर क्राइसिस एक बड़ा मुद्दा बन रखा है। आखिर ये वाटर क्राइसिस है क्या, इस ये जो है क्यों हो रहा है और इसे किस तरीके से जो है इसका निदान किया जा सकता है, इन सारी चीज़ों को हम लोग इस चैप्टर में देखने वाले हैं। जल संरक्षण का जो टॉपिक है उसमें हम लोग देखेंगे कि किस तरीके से जो है इस इन जलों का संरक्षण किया जा सकता है। ऐसे आपको मालूम होगा कि ये जो जल हैं ये हमें प्राप्त कहाँ से होते हैं, तो ये हमें जो जल स्रोत हैं उनसे प्राप्त होता है। अब जल स्रोत को भी हम लोग कई टाइप से बांट सकते हैं, लेकिन मेनली जो हम लोग अगर बात करें तो एक वो जल स्रोत जो पृथ्वी के सतह के ऊपर है, ठीक है, एक सतही जल बोल सकते हैं कि सतही जल, और दूसरा हमारा हो गया भूमिगत जल, ठीक है, भूमिगत जल। तो इन दो रूपों में हम लोग देख सकते हैं। सतही जल का अगर बात करें तो जो नदी है, तालाब है, झील है, झरने हैं, ये सारे हमारे सतही जल के अंतर्गत आ जाएंगे। और भूमिगत जल के अंतर्गत जो है ग्राउंड वाटर जल आता है, जो जिसके बारे में आगे हम लोग चर्चा करेंगे, तो उसका हम लोग यूज करते हैं। एक क्वेश्चन आपका ये भी बनता है कि सबसे ज़्यादा जो है वो कृषि कार्य के लिए या पीने के लिए किसका यूज होता है, तो वो आपका भूमिगत जल का यूज होता है। और भूमिगत जल को हम लोग किस तरीके से निकालते हैं पृथ्वी के अंदर से, वो सारी चीज़ें आगे बताया गया है। यहाँ पे ये एक बताया जा रहा है कि कुछ स्थानों पर जल की अत्यधिक कमी है। देखो ये जो मेनली बताया जा रहा है वो आपका पेयजल के बारे में बताया जा रहा है, ठीक है। पेयजल की जो है वो हमारे जगह, हमारे यहाँ मतलब पृथ्वी पे कई जगह पे अत्यधिक कमी है, जिसके कारण जो है कई लड़ाई जगह, धरना प्रदर्शन और कभी-कभी जो है युद्ध की स्थिति भी आ जाती है। और ऐसा बोला गया कि अगला जो युद्ध होगा वो जो है आपका वाटर वार होगा, ठीक है, पानी के लिए को लेकर युद्ध होगा। और ऐसे भी अगर आप देखें तो आए दिना जो है कुछ ना कुछ घटनाएं जल को लेकर होती है। जैसे आपको मालूम होगा कावेरी जल विवाद, कावेरी जल विवाद, ये जल विवाद जो है इसके कारण कई बार ये हिंसक घटनाएँ हो जाती है। ये आपका केरल, कर्नाटका, तमिलनाडु, इन सारे क्षेत्रों में ये जल विवाद व्याप्त है। इस, ये आपका तो नेशनल लेवल पे हो गया। <clears throat> वहीं अगर इंटरनेशनल लेवल पर देखें तो सिंधु जल विवाद, सिंधु जल विवाद ये आपका जो है भारत और पाकिस्तान के बीच है। हाल ही में जो है अफगानिस्तान और ईरान के बीच जो है एक जल विवाद हो रखा है। तो मतलब कई सारे जो है वो विवाद जो है जल के कारण होते रहते हैं, जल की समस्याओं के कारण जो है होते हैं, जल की कमी के कारण। और इस इसी से संबंधित एक रिपोर्ट बताया गया है, बोला जा रहा है कि विश्व का जो एक तिहाई जनसंख्या है उन जनसंख्या को जो है वो जल की कमी का सामना करना पड़ रहा है। और भविष्य में ऐसा बोला जा रहा है कि इसकी और जो संख्याएं हैं वो और भी ज़्यादा बढ़ने की चांसेज हैं, क्योंकि जिस तरीके से पानी का जो दुरुपयोग हो रहा है या फिर उचित प्रबंधन नहीं हो रहा है। और ये कई कारण से हो सकता है। एक तो जल प्रबंधन हो गया, दूसरा सुखाड़ हो गया, बारिश का नहीं होना, कई ऐसे कारण हैं जिसके कारण ये होता है। तो उन सभी को हम लोग आगे देखेंगे। देखो यहाँ पे जो है आगे बताया गया है मृदु जल और जो है लवणीय जल के बारे में कि कितना परसेंट जो है हमारा लवणीय जल पृथ्वी पे मौजूद है। तो यहाँ पे जो बताया गया है वो आपको एक बकेट का एग्जाम्पल लिया गया है जिसमें कि 20 लीटर पानी मौजूद है। और ये जो 20 लीटर माना गया है ये आपको माना गया कि ये पूरे पृथ्वी पे जो पानी है वो आपका है 20 लीटर। और उस पृथ्वी पे जो पानी है अगर उसमें से हम लोग 5 एम एल का चम्मच से 100 चम्मच निकाल ले तो वो जितना पानी निकलेगा वो हमारा होगा मृदु जल, ठीक है, मृदु जल अर्थात अलवणीय जल, अलवणीय जल, ठीक है। ये हमारा जो है मतलब बहुत कम मात्रा में हमारा लवणीय जल है। इस 20 लीटर में कितना है, मात्र आपका 500 एम एल, 500 एम एल जो है आधा लीटर जो है आप मान लो ये लवणीय जल है, ठीक। और उस 500 एम एल में फिर बताया जा रहा है कि मात्र 150 एम एल ऐसा जल है जो आपको ग्राउंड वाटर में मौजूद है, ठीक है। मतलब एक गिलास जो आपका पानी है उतना पानी जो है आपके ग्राउंड वाटर में मौजूद है। तो ये आपको मतलब एक एग्जांपल लिया जा रहा है 20 लीटर के आधार पर, उसमें मतलब बताया जा रहा है। और फिर बोला जा रहा है कि बाकी का जो बच गया अर्थात अंत में मग से जो है एक बाई फोर चम्मच अगर हम निकाल ले ग्राउंड वाटर से, अगर हम लोग टोटल अगर भौम जल का एक बाई फोर चम्मच निकाले तो उसी में हमारा नदी, झील और ये जो पानी मौजूद है वो हमें प्राप्त होता है। अर्थात इसमें मेनली बताया ये गया है कि कितनी कम मात्रा में हमारे पास जो है पीने लायक पानी मौजूद है। इसी को दूसरे रूप में यहाँ पे दिखाया गया है कि ये जो है पूरे जो जल है उसमें सबसे ज़्यादा परसेंटेज जो है वो आपका खारा पानी का है, जो आपका महासागर में मौजूद है। ऐसे भी आपको मालूम होगा जो पृथ्वी है, पृथ्वी पे जो है सेवेंटी वन परसेंट आपका पानी है और ट्वेंटी नाइन परसेंट जो है वो आपका स्थल भाग है। और ये सेवेंटी वन परसेंट जो है पानी इसमें इसमें जो है अधिकांश आपका महासागर में या समुद्र में जो है मौजूद है और जो कि हमारा खारा पानी है। तो एक जो स्टडी है उसके अनुसार 97.5 परसेंट नाइन्टी सेवन पॉइंट फाइव परसेंट जो पानी है वो कुल पानी का जो इतना परसेंटेज है वो हमारा खारा पानी है, अर्थात तो उसे हम लोग पीने में यूज नहीं कर सकते। बाकी जो आपका बच गया 2.5 परसेंट वो आपका हो जाता है मृदु जल, अर्थात पीने योग्य पानी, ठीक है। वो कितना है, मात्र 2.5 परसेंट। और उन 2.5 परसेंट में ही जो है ये आपका इन 2.5 परसेंट में अगर आप देखो तो यहाँ पे जो 68.7 परसेंट है पानी वो आपका जो है ग्लेशियर के रूप में मौजूद है, ग्लेशियर के रूप में है या फिर जो है ये बर्फ के रूप में आपका मौजूद है, जो कि हम लोग यूज नहीं कर पाते। इसके बाद जो है भौम जल में मौजूद है, अर्थात ये ग्राउंड वाटर के रूप में मौजूद है। ग्राउंड वाटर में कितना, ये जो है तीस परसेंट के आसपास जो है आपको ग्राउंड वाटर पे है। और इसके अलावा 1.2 परसेंट जो है वो आपका सतही जल या सरफेस वाटर है। आप समझ सकते हो कितना कम मात्रा में जो है आपका सरफेस पे ये पानी मौजूद है। तो वही चीज़ें यहाँ पे बताया गया है कि जो मृदु जल हैं, मृदु जल में भी जो है हमारा हिमनद, ध्रुवीय बर्फ और पहाड़ों में ये जमे हुए हैं, जो हमें आसानी से उपलब्ध नहीं होते, ठीक है। इसके अलावा जो भूमिगत जल और झील के रूप में बाकी जो शेष जल है वो मौजूद हैं। और इनका जो टोटल परसेंटेज बताया गया है वो आपका बताया गया है zero point six percent, zero point zero zero six percent. देखो ये जो zero point zero zero six percent है ना, यहाँ पे ये भूमिगत जल, झील और नदियाँ, इनका बताया जा रहा है कि ये जो है टोटल का जो है मात्र zero point zero zero six percent यहाँ पे मौजूद है। लेकिन आप इसे याद मत रखना, आप जो है मेनली ये आप याद रखो कि जो टोटल खारा पानी है वो 97.5 परसेंट है और टोटल जो मृदु जल है वो 2.5 परसेंट है, ठीक है। और अगर सरफेस वाटर की बात करें तो 1.25 परसेंट जो है वो आपका ग्राउंड ये सरफेस वाटर में मौजूद है, ठीक है। मोटा मोटी आप इन दो को आप याद रख सकते हैं। अब देखो क्या है कि पृथ्वी पे ये तो कई वर्षों से मौजूद हैं, लेकिन फिर भी जो है अगर देखा जाए तो पानी की मात्रा में कमी नहीं देखी गई है, जो टोटल पानी है, ठीक है।
हम पेयजल की बात नहीं करें, जो टोटल पानी उसकी बात कर रहे हैं। तो वो पानी जो है वो निरंतर बनी हुई है। तो ये निरंतर आखिर किस तरीके से ये पृथ्वी पर अभी भी मौजूद है? तो बोला जा रहा है कि एक प्रक्रिया है जल चक्र, वाटर साइकिल। उस वाटर साइकिल के कारण ही जो है पृथ्वी पे करोड़ों वर्ष की पृथ्वी होने के बावजूद अभी भी यहाँ पे पानी मौजूद है। आखिर ये वाटर साइकिल होता क्या है, इसकी कौन कौन से चरण होते हैं और इसका क्या इम्पोर्टेंस है, इन सारी चीज़ों को हम लोग जो है एक एक करके देखते हैं। देखो यहाँ पे जो शब्द दिए गए हैं ये जो है वो उल्टा करके दिया गया है, अस्त व्यस्त क्रम में दिया गया है। ये जो पहले नंबर में है वो आपका है भौम जल, भौम जल। उसके बाद ये जो है वो बाष्प है दो नंबर में बाष्प। उसके बाद संघनन है, संघनन। उसके बाद जो है ये बादल है फोर्थ नंबर में। उसके बाद बाष्पोत्सर्जन, बाष्पोत्सर्जन। फिर जो है यहाँ पे वर्षा, तो वर्षा, ठीक है। तो ये जो है इसके मतलब एक जो वाटर साइकिल है उसके घटक हैं। तो अब समझते हैं कि आखिर ये वाटर साइकिल चलता कैसे है। देखो जो ग्राउंड वाटर है या जो सरफेस वाटर है, उन सरफेस वाटर पे जब सनलाइट पड़ता है तो ये जो है सरफेस वाटर का जो पानी है वो जलवाष्प के रूप में ऊपर उठता है। सबसे पहला पॉइंट आपको ये याद रखना है कि पूरे जो वाटर साइकिल है अर्थात जल चक्र है उसमें सबसे बड़ा जो रोल होता है वो आपका सन का होता है। सन के कारण ही जो है ये पूरा वाटर साइकिल आगे बढ़ता है। क्यों? क्योंकि सन के कारण जब ये पानी गर्म होता है, पानी गर्म होने के बाद जलवाष्प बनता है और जलवाष्प बन के जब ये ऊपर उठता है तो ये फिर ऊपर उठने के बाद क्या होता है, ये ठंडी होती है और ठंडा होने के बाद ये संघनन के बाद बादल का निर्माण करता है। तो आपको पहला चीज़ तो ये याद रखना है कि जो सरफेस वाटर से जो है, मतलब सरफेस वाटर क्या है, एक द्रव अवस्था में है, लिक्विड फॉर्म में। तो लिक्विड फॉर्म से जो है ये जब वेपर अर्थात गैसीय फॉर्म में जाता है तो किस विधि के द्वारा जा रहा है, तो बाष्प बाष्प के द्वारा जा रहा है, मतलब जलवाष्प के रूप में जा रहा है, ठीक है। और फिर ये जो है वाष्प आपका कैसे जो है वो बादल बन रहा है, तो संघनन के द्वारा ये बादल बन रहा है और ये फिर छोटे-छोटे बादल जो है वो मिलने के बाद एक बड़े बादल का निर्माण करते हैं और फिर ये जो है वर्षा करवाते हैं। अब ये देखो वर्षा भी मतलब ये पृथ्वी पे जो है वो दो रूपों में आती है। पानी जो है संघनन के बाद ये दो रूप में आता है, प्रेसिपिटेशन बोलते हैं उसे। तो प्रेसिपिटेशन दो रूप में होता है, एक तो आपका स्नो हो गया जो हिली एरिया है, हिली एरिया में जो है यहाँ पे क्या है वो बर्फ के रूप में ये पानी वापस आता है। और दूसरा क्या है कि जो बारिश है, बारिश के द्वारा जो ये पानी आपका ग्राउंड पे आता है। तो ये पूछा जा सकता है कि जो जल चक्र है, जल चक्र में पृथ्वी पे पानी किन रूपों में आता है, तो ऑप्शन में अगर बर्फ दिया हो रहा है हिमपात, तो एक तो हिमपात हो जाएगा, दूसरा जो है वर्षा हो जाएगा। तो इन दोनों के द्वारा जो है पानी जो है वो वायुमंडल से वापस स्थल मंडल पे आता है, ठीक है। और जब ये स्थल मंडल पे आ गया तो क्या है कि स्थल पे आने के बाद ज़मीन पे आया और ज़मीन से ये पानी जो है रिसाव के द्वारा जो है वो आपका ग्राउंड वाटर में जाता है, ठीक है। भूमिगत जल के रूप में ये संग संग्रहित होता है और फिर उसका कुछ हिस्सा जो है वो आपका नदी के रूप में पहुंचता है, फिर नदी के रूप में, समुद्र में, ये सारी जगह पे ये पहुंचता है। तो इस तरीके से जो वाटर साइकिल है उसी के द्वारा जो है जितने भी वाटर बॉडीज है उन सभी में पानी का जो वितरण है वो मेंटेन होते रहता है। तो एक चीज़ तो हम लोग जान गए कि हाँ ये जल चक्र होता क्या है और इसके कौन-कौन से घटक है। एक बार फिर से आप समझ लीजिए, एक तो आपका बाष्पन जो घटक है, बाष्पन के द्वारा जो है आपका जलवाष्प बना, जलवाष्प जो है संघनित हुआ और संघनन के बाद फिर क्या है ये बरस वर्षा होता है। वर्षा मतलब दो रूपों में आता है, एक आपका स्नो के द्वारा, हिमपात के द्वारा, और दूसरा जो है वर्षा के द्वारा। वर्षा के रूप में आने के बाद फिर जब ये ग्राउंड पे आता है तो फिर जो है ये फिल्ट्रेशन के द्वारा, इनफिल्ट्रेशन के द्वारा, इसका रिसाव के द्वारा जो है ये भूमिगत जल के रूप में और कुछ मात्रा में जो है ये आपका जो सतही जल है, तालाब, नदी, ये सब में मौजूद होता है। तो इस तरीके से जल चक्र के द्वारा ये पूरा सर्कल चलता है, ठीक है। अब जल चक्र के बारे में नीचे बताया गया है कि जल चक्र है क्या, तो एक परिचक्रण है जिसके द्वारा जल की जो तीनों अवस्थाएं अर्थात ठोस, ठोस, द्रव और गैसीय, ये तीनों अवस्थाएं में पृथ्वी पे जो है ये जल मौजूद होता है। फिर यहाँ पे बताया गया है कि जो ठोस अवस्था जो जल है वो ठोस अवस्था में कहाँ मौजूद होता है, तो ध्रुव पे, बर्फ से ढके हुए पर्वत पे और हिमनदों में, इन रूपों में जो है ये जल जो है वो ठोस अवस्था में होता है। जबकि द्रव अवस्था में कहाँ पाया जाता है, तो महासागर में, झीलों में, नदियों में और भूमिगत जल में ये जो है लिक्विड फॉर्म में पाया जाता है। गैसीय अवस्था में जल जो है हमारा वायु में जलवाष्प के रूप में पाया जाता है। तो आप ये समझ गए होंगे इन तीनों के बारे में कि ऐसे भी आपको मालूम है कि जल जो है वो तीन अवस्था में पाया जाता है, सॉलिड, लिक्विड और गैस। तो लिक्विड तो हम लोग जनरली देखते हैं झील, नदी, तालाब में। सॉलिड का आप जान लीजिए कि स्नो के मतलब बर्फ़ के रूप में जो ध्रुव है उन पे, और गैस में क्या है, जलवाष्प के रूप में। तो ये आपका जो है एक जल चक्र में ये तीनों चीज़ें देखी जाती है। अब देखो यहाँ पे एक क्वेश्चन ये बन सकता है कि जल चक्र में जो है सबसे ज़्यादा जो जल की मात्रा है वो किस अवस्था में पाई जाती है, ठोस अवस्था में, द्रव अवस्था में या गैसीय अवस्था में। तो आपको भी अंदाज हो रहा होगा कि सबसे ज़्यादा जो जल की मात्रा है वो जल के लिक्विड फॉर्म में ही पाया जाता है, अर्थात महासागर, झील, नदी, इन फॉर्म में ही पाया जाता है।
ठीक है, ये थोड़ा कॉन्सेप्ट का है, आप आराम से अब समझ गए होंगे। अब आगे जो है बताया गया कि जल की तीनों अवस्थाओं का जो है ये सतत चक्रण द्वारा पृथ्वी पर जल की कुल मात्रा स्थिर बनी रहती है। तो आपको पूछा जा सकता है कि जल की जो मात्रा है पृथ्वी पर वो स्थिर बनी रहती है किसके कारण, तो जल चक्र के कारण। अब आगे बताया गया है कि जो है हम लोग मतलब जल किस रूप में लेते हैं, ठीक है, और वो चीज़ें बताया गया, जल को मतलब यूज कहाँ कहाँ पे वो यहाँ पे बताया गया। फिर आगे बताया गया कि नगरों में जो है वो जल आपूर्ति कैसे होती है और गांव में कैसी होती है। तो नगरों में बताया जा रहा है कि जो झील, नदी, तालाब है, इनके द्वारा पाइपलाइन के द्वारा जो है एक प्रोसेस है कि वहाँ पे जल आपूर्ति की जाती है। जबकि जो छोटे शहर या गांव हैं वहाँ पे जल जो है वो जो है जो ग्राउंड वाटर है, भूमिगत जल है, वहाँ उसके थ्रू जो है मेनली यूज होता है। और उससे हम लोग कैसे निकालते हैं, तो कुआं के द्वारा, नलकूप के द्वारा, अर्थात हैंडपंप के द्वारा, और बोरिंग या फिर जो समरसेबल हम लोग बोलते हैं उसके द्वारा जो है ग्राउंड वाटर को हम लोग निष्कासित करते हैं। तो ग्राउंड वाटर जो है एक बड़ा स्रोत है। और सब एक क्वेश्चन ये भी पूछा जाता है कि सबसे ज़्यादा कृषि कार्य के लिए जो पानी है वो किस रूप में हम लोग यूज करते हैं, तो वो भूमिगत जल को ही जो हम लोग यूज करते हैं, ठीक है। तो वो भी आप याद रखिएगा। ये अलग अलग जगह में वेरी करता है, लेकिन ओवरऑल अगर देखा जाए तो सबसे ज़्यादा कृषि कार्य में जो है भूमिगत जल का उपयोग होता है। उसके बाद पीने पीने के पानी में भी जो हम लोग सर्वाधिक भूमिगत जल का ही उपयोग करते हैं। और अब भूमिगत जल को हम लोग जान गए कि किस तरीके से निकालते हैं, हैंडपंप के थ्रू, कुआं के थ्रू या बोरिंग के थ्रू जो है हम लोग निकालते हैं। लेकिन क्या है ना कि ये जो भूमिगत जल है वो हर जगह एक समान नहीं होता। आगे एक फिगर दिया हुआ है, उस फिगर में अगर हम लोग देखेंगे तो ज़्यादा क्लियर हो जाएगा आपको। जैसे यहाँ पे देखिए, यहाँ पे क्या है कि कुछ ये जो ये हमारा जो है पृथ्वी का ऊपरी भाग हो गया। यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पे जो पानी का लेवल है ये आपका काफ़ी नज़दीक है ऊपरी से, मतलब जो पृथ्वी का ऊपरी भाग है वहाँ से काफ़ी नज़दीक है। लेकिन यहाँ पे अगर देखा जाए तो ये काफ़ी नीचे है। तो मतलब अलग-अलग जगह पे जो है जो पानी का लेवल होता है वो अलग-अलग होता है, ठीक है। ये इसमें मेनली बताया गया है। और यहाँ पे एक्चुअली तीन चीज़ होता है, एक होता है भौम जल, दूसरा होता है जलभर और तीसरा होता है भौम जल स्तर। अब इसी को हम लोग जो है देखते हैं कि आखिर ये तीनों चीज़ क्या है और इनमें डिफरेंसेज क्या है। तो देखो, एक तो भौम जल का मतलब हो गया भूमि पर जल, ठीक है, भूमि पर जल, ये इसका एक मतलब हो गया, ठीक है। और भौम जल स्तर का मतलब ये हो गया कि ये अलग-अलग जगह पे जो है अलग-अलग लेवल पे पाए जाते हैं, तो वही हमारा हो गया भौम जल स्तर। भूमि पर जल को हम लोग ऐसे दो रूपों में देखते हैं, एक तो हमारा ग्राउंड वाटर हो गया जो भूमिगत जल हो गया, ठीक है, भूमि के नीचे जल, और एक हो गया सतह पे जल। तो ये दोनों जो है हमारा भौम जल के अंतर्गत आ जाता है।
इसलिए कहीं कहीं पे आपको ये जो सरफेस वाटर है इसको भी भौम जल बोला जा रहा है और जो ग्राउंड वाटर है उसे भी जो है भौम जल बोला जा रहा है, भूमिगत जल बोला जा रहा है। तो एक आप ये क्लियर हो गया। दूसरा क्या है कि भौम जल स्तर, ये जो इनका लेवल है इन्हीं को बोला जा रहा है भौम जल स्तर, ठीक है। फिर एक होता है आपका जलभर। जलभर हो क्या होता है, वो आपका हो गया एक्यूफायर बोलते हैं इसे। क्या बोलते हैं, एक्यू एक्यूफर, एक्यूफर जो है एक्यूफर, एक्यूफर होता है जलभर। अब जलभर क्या होता है, तो भौम जल स्तर के नीचे मिट्टी और कठोर चट्टानों के परतों के बीच जो जल संचित हो जाता है उन भंडारों को ही हम लोग क्या बोलते हैं, जलभर बोला जाता है। तो इन्हीं को जो है ये आपका एक्यूफर या फिर जलभर बोला जा रहा है। तो आपको अब क्लियर हो गया होगा कि जलभर क्या होता है। जो भूमि के नीचे का जो मिट्टी है उस मिट्टी और जो कड़े चट्टान है उनके परतों के बीच जो जल संचित है वो हमारा एक्यूफर बोला जाता है और यहीं से जो है पानी हम लोग निष्कासित करते हैं। जैसे आप लोग गांव में सुने होंगे कि हाँ पानी का ले, जो लेवल है वो भाग गया या फिर पानी का लेवल जो है ऊपर आ गया, तो इसी के बारे में मेनली बात होता है ग्राउंड लेवल वाटर पे। और एक चीज़ बोला जाता है कि हाँ पानी का जो स्तर है, मतलब वो क्या उसे बोलते हैं, जो जलभर है वो काफ़ी नीचे है, ठीक है, वो काफ़ी नीचे है। तो इसी के बारे में जलभर के बारे में एक्यूफर के बारे में बोला जाता है। और एक तरीके से इसे बोल सकते हैं आप लोग शोर बोलते होंगे कि हाँ इस कुआं का जो शोर है वो काफ़ी बड़ा है, मतलब इस कुएं में कभी जो है पानी ख़त्म नहीं होता। तो उसी के बारे में ये शोर को आप मान सकते हैं कि जलभर जो है एक तरीके का आपका शोर है, ठीक है। अब आगे देखते हैं कि आगे क्या बताया जा रहा है। देखो आगे बोला जा रहा है कि आखिर ये जो पानी है इनमें जो है जो भूमिगत जल है उनमें पानी का लेवल आखिर गिरता कैसे है और फिर इनमें जो है पानी का लेवल जो है वापस से कैसे फुलफिल हो जाता है, उसको यहाँ पे बताया जा रहा है। देखो मेनली इनका जो पुनः भरने का काम है, भौम जो ग्राउंड वाटर है, यहाँ पे मेनली जो है आपको ग्राउंड वाटर के बारे में बोला जा रहा है, भूमिगत जल के बारे में बोला जा रहा है। तो ये ग्राउंड वाटर जो है इनकी पूर्ति जो है मेनली क्या है वर्षा जल के रिसने के कारण होता है और इसी को बोला जाता है इनफिल्ट्रेशन या अंतःस्पंदन। यहाँ पे यूज हुआ था, इसे आप देख लीजिए। भूमि के अंदर जल के रिसाव को क्या बोलते हैं, अंतःस्यंदन बोला जाता है। आप इस वर्ड को याद रखिएगा, ऐसे इनफिल्ट्रेशन या फिर इसी को रिसाव कहा जाता है। तो आपको अगर पूछा जाए कि भूमि के अंदर जल के रिसाव, जल के पहुंचने को क्या कहते हैं, तो रिसाव या अंतःस्यंदन या इनफिल्ट्रेशन कहते हैं।
अब आगे वही बताया जा रहा है कि किस तरीके से जो है अब वापस जो हमारा ग्राउंड वाटर रिचार्ज होता है। तो ग्राउंड वाटर रिचार्ज होने का जो मेन रीज़न है वो वर्षा है। वर्षा जल ही जो है जब वो ग्राउंड पे आती है तो ये जो मिट्टी है, मिट्टी से ये रिस के जो है वो धीरे धीरे आपका नीचे पहुंचती है और उसका फिर हम लोग यूज करते हैं। लेकिन क्या है कि इनमें जो गिरावट देखा जा रहा है भौम जल स्तर में, क्यों? तो उसका एक कारण बताया जा रहा है जनसंख्या वृद्धि, दूसरा औद्योगिकरण, तीसरा कृषि, फोर्थ वनारोपण, वनारोपण में जो कमी है वो भी एक रीजन है। तो ये सारे जो है इसको प्रभावित कर रहे हैं। इसके अलावा बोला जा रहा है पृथ्वी की आंतरिक संरचना में परिवर्तन भी जो है वो भौम जल स्तर को प्रभावित करती है। अगर आपको ऑप्शन में ये दे दिया जाए तो हो सकता है कि वहाँ पे आप टिक ना करो, लेकिन अब जो है आपको ये भी ध्यान रखना है कि पृथ्वी की जो आंतरिक संरचना है वो भी जो है भौम जल स्तर को प्रभावित करती है। ठीक है, आंतरिक संरचना का मतलब जैसे देख लो, जैसे कुछ जो पहाड़ी इलाके हैं वहाँ पे आपका ग्राउंड वाटर रिचार्ज नहीं होगा क्योंकि वो जो पत्थर है वहाँ पे जो जल का रिसाव नहीं हो पाएगा, तो वो भी जो है क्या करते हैं कि भौम ग्राउंड वाटर को प्रभावित कर रहे हैं। तो वो चीज़ें इस तरीके से अगर आपको क्वेश्चन में दिया जाए तो आप इसे याद रखना कि पृथ्वी का जो आंतरिक संरचना है वो भी जो है भौम जल स्तर को प्रभावित करता है। मेनली देखो क्या है कि ये जो ग्राउंड वाटर है वो हमारा क्या है, लिमिटेड है। अब जितना ज़्यादा डिमांड होगा तो इनका जो सप्लाई है वो उस तरीके से नहीं पूरा होता। ये इनकी जो परिपूर्ति है वो उपयोग को बैलेंस नहीं कर पा रही है, मतलब उपयोग ज़्यादा है और इनका जो रिचार्ज है वो कम हो रहा है। अब क्या है कि जिस तरीके से शहरीकरण हुआ है तो शहरीकरण के कारण क्या है कि जो मिट्टी का भाग है, जो मिट्टी है वो आपको कम हो जा रहा है और कम होने के कारण क्या है कि जो पानी है उसका रिसाव कम होगा और ग्राउंड वाटर जो है वो कम हो जाएगा। तो वो भी एक शहरीकरण भी इसका एक कारण है। अब आगे देखते हैं आगे क्या बताया गया है। आगे फिर बताया गया कि जो बिहार अपना राज्य है उस बिहार राज्य में जो है पानी का वितरण किस तरीके से है, कहाँ पे जो है वर्षा ज़्यादा होती है और कहाँ पे जो है वर्षा कम होती है। तो एक ओवरव्यू व्यू ये बताया गया है कि यहाँ जो वर्षा है, अत्यधिक वर्षा आपका उत्तरी बिहार में देखा जाता है और वहाँ पे बाढ़ की संभावनाएं भी देखी जाती है। वहीं दक्षिणी बिहार में जो है कम वर्षा के कारण जल की कमी और सूखा पड़ता है। तो एक चीज़ तो आपका ये क्लियर हो गया कि जो अधिक वर्षा का क्षेत्र है वो आपका उत्तर बिहार है और जो कम वर्षा का क्षेत्र है वो आपका दक्षिण बिहार है। और उत्तर और दक्षिण में ये जो है विभाजन आपका इस तरीके से होता है। जो गंगा नदी है वो बिहार के लगभग बीचों बीच से क्रॉस की है, तो ऊपर वाला जो भाग है वो आपका उत्तरी बिहार और नीचे का दक्षिणी बिहार। तो यहाँ जो वर्षा है वो आपका अधिक मात्रा में होती है, ठीक है, जबकि यहाँ जो बारिश है वो आपका कम मात्रा में होती है।
ठीक, अब अगर बात करें कि बिहार का कौन सा ऐसा ज़िला है जहाँ सर्वाधिक बारिश होती है, तो ये जो ज़िला है आपका किशनगंज, यहाँ पे सर्वाधिक बारिश देखी जाती है। जबकि अगर देखा जाए सबसे कम बारिश वाला क्षेत्र तो वो आपका औरंगाबाद है। औरंगाबाद में जो है सबसे कम बारिश देखी जाती है। आगे बताया जा रहा है जल प्रबंधन के बारे में कि जल प्रबंधन क्या होता है और किस तरीके से जो है मतलब हम लोग इसका यूज करके जल को संरक्षित कर सकते हैं। तो देखो शहरी क्षेत्र में तो जो जलापूर्ति है वो आप आपका जो है पाइपलाइन के द्वारा होता है और वहाँ पे क्या है कि जल रिसाव अक्सर देखते होंगे कि पाइप फटा हुआ है और पानी वहाँ से निकलते रहता है, तो उस तरीके से पानी का बर्बादी होते रहता है। तो हम लोग जो जल प्रबंधन करते हैं तो उसमें दो चीज़ें का ध्यान रखते हैं। पहला कि जो बर्बादी हो रहा है उसे रोकना, ठीक है, जो बर्बादी हो रहा है पहला उसे रोकना, और दूसरा जो है नए नए तरीके या टेक्नोलॉजी के द्वारा जो है इन को जो है वो हम लोग इनकी क्षतिपूर्ति करते हैं या फिर इनका जो है पुनर्चक्रण करते रहे। जैसे आपका वाटर हार्वेस्टिंग हो गया, जैसे अभी जो गवर्नमेंट के द्वारा भी योजना लाई गई है कि रूफ टॉप रूफ टॉप नहीं मतलब ग्राउंड वाटर हार्वेस्टिंग के लिए आप जो है जब घर का निर्माण हो उसी टाइप गड्ढा खोद के आप कोशिश करो एक पीट बना के जल का वाटर हार्वेस्टिंग करना। तो एक ये तरीका हो जाता है। मतलब जल प्रबंधन में दो चीज़ें देखी जाती है, एक बर्बादी को कम करना, दूसरा टेक्नोलॉजी के द्वारा जल का संरक्षण करना। अब उसी के बारे में यहाँ पे बताया गया है कि दो तरीके हैं, एक क्या है, एक जल प्रबंधन है, दूसरा है भूमिगत जल की पुनः पूर्ति। ठीक है, वर्षा जल के संग्रह के बारे में यहाँ पे बताया गया है कि हम लोग जल प्रबंधन के द्वारा जो है इसे कर सकते हैं। अब कृषि में सबसे ज़्यादा जो हम पानी का यूज होता है तो कृषि के लिए दो टेक्नोलॉजी को लाया गया है। एक आपका ड्रिप सिंचाई, ठीक है, ड्रिप सिंचाई में क्या है कि और ये जो है एक पाइपलाइन बिछा दिया जाता है और वहाँ पे जो है ये जो पाइपलाइन एक मोटा पाइपलाइन हो गया, उसी से कनेक्टेड एक छोटे पाइपलाइन को बिछा दिया जाता है और ये जो है इनके आसपास जो पेड़ पौधे होते हैं उनके जड़ों के पास जो है लगभग यहाँ पे सिंचाई हो जाती है। तो इस तरीके से ड्रिप सिंचाई मतलब कम मात्रा में पानी की उपलब्धता करा के जो है हम लोग उचित पैदावार कर लेते हैं। एक होता है आपका स्प्रिंकल के द्वारा जो है सिंचाई किया जाता है। स्प्रिंकल वाले वाले में क्या है, फुहारा के द्वारा जो है उसमें क्या है स्प्रिंकल वाले में कि जो पानी का छिड़काव है वो एक फुहारे के रूप में होता है और उस तरीके से भी जो है वो पर्याप्त मात्रा में जो है पौधों को पानी मिल जाता है, तो उस तरीके से भी जो है पानी की बचाव की जाती है। तीसरा एक जो भूमिगत जल के पुनर्भरण की बात की जा रही है तो उसके लिए बोला जाता है कि पेड़ लगाने की बात की जाती है। पेड़ लगाने से क्या होता है, एक तो आपका जो है पेड़ पौधे लगाने से जो जल का रिसाव है वो आराम से भूमि में हो जाता है। दूसरा जो हम लोग ग्राउंड वाटर हार्वेस्टिंग की बात कर रहे थे, रेन वाटर हार्वेस्टिंग की, तो अगर हम लोग पानी इकट्ठा करते हैं तो उस तरीके से भी जो है ग्राउंड जो रिफिल होते रहता है और भूमि का जल जो है वो बना हुआ रहता है, उनका लेवल जो है वो बना हुआ रहता है। तो ये चीज़ें यहाँ पे मेनली बताई गई थी। अब आगे जो है बताया जा रहा है जंगल के बारे में। इसमें मेनली हम लोग दो चीज़ों को देखेंगे। एक जो है खाद्य श्रृंखला, आखिर जंगल में किस तरीके के खाद्य श्रृंखला होती है और इन जंगल का इम्पोर्टेंस क्या है। तो देखो अब इम्पोर्टेंस की बात अब सब लोग जानते हो कि पेड़ का क्या महत्व है। एक तो पेड़ जो है आपको ऑक्सीजन प्रदान करते हैं, ठीक है, तो ये सबसे बड़ा हो गया। दूसरा जो है ये आप इनकी लकड़ियाँ जो है आपको औषधीय लकड़ियाँ या फिर फर्नीचर की लकड़ियाँ ये हमारे दैनिक जीवन में काम आती है। इसके अलावा जो जंगल में पाए जाने वाले पशु पक्षी हैं उनके द्वारा जो है वो जैव विविधता को मेंटेन किया जाता है, अर्थात पर्यावरण को संतुलित करने का भी काम किया जाता है। तो उसी के बारे में बताया गया आगे कि जंगलों में जो है कई सारी चीज़ें पाई जाती है, वन संपदा पाई जाती है, जिनमें आपका पेड़ पौधे जीव जंतु सब होते हैं और इनको संरक्षित करने का भी गवर्नमेंट के द्वारा काम किया जाता है। तो जब इन जीव जंतुओं को सुरक्षा किया जाता है तो वो क्षेत्र जो है वो आरक्षित क्षेत्र घोषित कर दिया जाता है। और उसी का कुछ उदाहरण दिया गया है, जैसे पश्चिम चंपारण में जो है आपको वाल्मीकि नेशनल पार्क देखने को मिलेगा, इसके नेशनल पार्क, और ये जो है टाइगर के लिए भी फेमस है, अर्थात ये टाइगर रिजर्व भी है, वाल्मीकि टाइगर रिजर्व। इसके अलावा जो है वैशाली में आपको बरेला अभ्यारण्य मिलेगा, मुंगेर जिले में जो है वो भीमबंध अभ्यारण्य मिलेगा, गया जिले में गौतम बुद्ध अभ्यारण्य मिलेगा और रोहतास जिले में जो है वो कैमूर अभ्यारण्य मिलेगा। ये कैमूर अभ्यारण्य जो है वो रोहतास और कैमूर दोनों जिला में फैला हुआ है, तो आप इसे कंफ्यूज मत होइएगा। अब देखो क्वेश्चन जो है यहाँ से डायरेक्ट आपका बनने का चांस है। पहला कि वाल्मीकि अभ्यारण्य कहाँ है या वाल्मीकि टाइगर रिजर्व कहाँ है, तो वो आपका हो गया पश्चिम चंपारण में। दूसरा कि बरेला अभ्यारण्य कहाँ स्थित है, तो ये आपका हो गया वैशाली जिला में। फिर भीम बांध अभ्यारण्य जो है किस जिले में है, तो ये मुंगेर जिला हो गया। उसके बाद गौतम बुद्ध अभ्यारण्य जो है वो कहाँ स्थित है, तो वो आपका गया जिला हो गया। कैमूर अभ्यारण्य कहाँ स्थित है, तो ये कैमूर और रोहतास जिले में स्थित है, तो आप इन्हें याद रखिएगा। फिर आगे बताया जा रहा है कि इन जंगलों में जो है इनका अलग अलग भौगोलिक संरचना, इनका जो इनमें विविधता है वो भौगोलिक संरचना और जलवायु के अनुसार अलग अलग होती है, ठीक है। वहाँ पेड़ पौधे और जंतुओं में अलग अलग तरीके से विकास होता है भौगोलिक और जलवायु के अकॉर्डिंग। जैसे अगर आप हिमालयी क्षेत्र के पहाड़ों पर देखो तो वहाँ पे चीड़ और देवदार के वृक्ष आपको देखने को मिलेंगे, जिनकी पत्तियाँ जो हैं वो आपका नुकीली टाइप का होता है, ठीक है, ताकि बर्फ़ वगैरह अगर पड़े तो वो जो है वो टूटे ना। जबकि अगर आप मैदानी भाग में देखो तो वहाँ पे जो है वो अलग अलग टाइप के देखने को मिलते हैं, जैसे चौड़े पत्ते वाले साल और सागवान के वृक्ष आपको देखने को मिलेंगे। जो गर्म स्थान है वहाँ पे जो है वो सागवान जो दिखता है वो पतझड़ वाली प्रकृति का होता है, पलाश के पेड़ देखे जाते हैं। तो अलग अलग क्षेत्रों में जो है अलग अलग टाइप के पेड़ देखने को मिलते हैं। अब यहाँ से क्वेश्चन किस प्रकार का बन सकता है, पूछा जा सकता है कि इसमें कौन सा जो है आपका हिमालयन क्षेत्र का पौधा है, चीड़, देवदार, पलाश या सागवान। तो आप आराम से जो है वहाँ पे टिक कर सकते हो कि चीड़ देवदार जो है आपका हिमालयन क्षेत्र का है। फिर इसी में आगे आपको बताया गया है जीव जंतुओं के बारे में। अच्छा, एक और चीज़ बताया गया कि गोंद और लाह जो है वो हमें जंगल से प्राप्त होता है। ऐसे लाह के बारे में मालूम हो कि ये लाह का जो कीड़ा होता है वो उसका हम लोग पालन करते हैं, उसके बाद जो है लाह प्राप्त किया जाता है। और गोंद जो है वो प्राकृतिक जो पेड़ है, पेड़ से जो हमें प्राप्त होता है। और रबड़ भी जो है वो हम लोग जंगल से भी प्राप्त, तो बहुत सारे ऐसी चीज़ें जो हम लोग जंगल से प्राप्त करते हैं, जैसे औषधीय पेड़ हो गए, इमारती लकड़ी हो गया और अन्य पौधे जिनसे हम फल फूल भी प्राप्त करते हैं। आगे जो है बताया गया है आपको सागवान का वृक्ष जो है ये इसके पत्ते के बारे में बताया गया कि इसका जो पत्तियां हैं वो चौड़ी होती है और इनका जो है ये अलग अलग जगह पे अलग अलग टाइप की होती है, जो ऊपर हम लोगों ने डिस्कस किया था उसी के बारे में बताया गया। फिर एक यहाँ पे जिक्र है पलाश का, तो पलाश के बारे में आप याद रखिएगा कि पलाश जो है ये आपका यूपी यूपी का जो है एक राजकीय फूल है, ठीक है। उत्तर प्रदेश का राजकीय फूल जो है आपका पलाश का फूल है। फिर इसमें बताया गया है कि वनों में जो है खास श्रृंखलाएं देखी जाती है, ठीक है। अब इसमें देखते हैं कौन कौन सी चीज़ें बताई गई है। एक चीज़ तो हम लोग ये जानते हैं कि जो जंतु होते हैं वो कई तरह के, के होते हैं, जंतु या पौधे, एक स्वपोषी, परपोषी या मृतपोषी। अब इनके बारे में हम लोग पहले भी पढ़ चुके हैं। स्वपोषी वो होते हैं जो अपना भोजन जो है स्वयं बनाते हैं, परपोषी वो होते हैं जो अपने भोजन के लिए दूसरे के ऊपर डिपेंडेंट होते हैं, और मृतपोषी वो होते हैं मेनली ये सूक्ष्म जीव होते हैं जो कि मरे हुए पौधे या जो जानवर हैं उनके ऊपर डिपेंडेंट होते हैं। फिर जो है जीवों के अलग अलग प्रकार बताए गए हैं उनके भोजन ग्रहण को लेकर, जैसे हो गया आपका मांसाहारी, शाकाहारी और सर्वाहारी, जो मांस का भक्षण करते हैं, जो शाक का भक्षण करते हैं, और सर्वाहारी में जो आता है जो मांस और शाक मतलब मांस और पेड़ पौधे जो शाकाहारी मांस हो गया, उसके अलावा जो है साग सब्जियां हैं उन सभी का भक्षण करते हैं, तो वो आपका सर्वाहारी में आ जाता है। अब खास श्रृंखला के बारे में यहाँ बताया गया कि जो है जैसे यहाँ पे एक इमेज भी दिया गया कि ये पौधे हैं, पौधे के ऊपर को कीट भक्षण करते हैं, कीट को जो है मेढक और मेढक को सांप और सांप को जो है वो आपका गरुड़ या फिर बाज जो है इसका भक्षण करते हैं। तो ये एक खास श्रृंखला दिखा रहा है जिसमें एक जीव जो है वो दूसरे जीव के ऊपर डिपेंडेंट है, ठीक है। तो इसमें जो पहला है जो आपका पौधे हैं इसे बोला जाता है उत्पादक। पौधे जो अपना भोजन स्वयं बनाते हैं इसलिए उत्पादक होते हैं। और ये जो पौधे का भक्षण करते हैं ये हमारा कहलाता है प्राथमिक उपभोक्ता, प्राथमिक उपभोक्ता, ठीक है, ये आप याद रखिएगा। और जो प्राथमिक उपभोक्ता का भक्षण कर रहा है वो हमारा कहलाएगा द्वितीय उपभोक्ता। और जो द्वितीय उपभोक्ता का भक्षण करेगा वो आपका कहलाएगा तृतीय उपभोक्ता। और जो उसका भक्षण करेगा वो आपका कहलाएगा चतुर्थ उपभोक्ता। इस तरीके से खास श्रृंखला लंबी भी हो सकती है, छोटी भी हो सकती है, ठीक है। जैसे इस मेढक को डायरेक्ट ये गरुड़ भी इसका भक्षण कर सकता है। और एक चीज़ आपको और याद रखना है कि जैसे जैसे जो एक लेवल से दूसरे लेवल में ये जाता है तो यहाँ पे जो एनर्जी का ट्रांसफॉर्म ट्रांसफॉर्म है वो मात्र दस परसेंट होता है। मान लो अगर इस पौधे को खाने से सौ कैलोरी मिल रहा है तो सौ कैलोरी जो है अगर कोई जीव खा रहा है तो उसमें मात्र नब्बे परसेंट ही जाएगा। और फिर अगर उसे जो दूसरा कोई खा रहा है तो उसमें जो है उसका मात्र नब्बे परसेंट जाएगा। फिर उसी तरीके से जो दस दस परसेंट का हर एक में क्षति होते जाता है। तो ये चीज़ें आपको ध्यान रखना है। और आप देख सकते हैं ये अलग अलग टाइप मतलब चरण होता है इसका, लेकिन आपको हर एक चरण में दो चीज़ें कॉमन मिलेगी, एक आपका उत्पादक, दूसरा जो है प्राथमिक उपभोक्ता, फिर द्वितीय उपभोक्ता, ठीक है। ये तीन चीज़ें जो है इसमें देखी जाती है। ऐसे इसके कई सारे चरण हो सकते हैं, लेकिन मेनली जो है हम लोग तीन को लेते हैं, एक उत्पादक, प्राथमिक उपभोक्ता और द्वितीय उपभोक्ता। उसी के बारे में आगे बताया गया है कि खास श्रृंखलाएं होती है और खास श्रृंखला के कारण ही वन में अनेक खास श्रृंखलाएं पाई जाती है और सभी वे परस्पर संबंधित होते हैं, ठीक है। और फिर आगे बताया जा रहा है वन की मिट्टी के बारे में कि वन की जो मिट्टी होती है वो काफ़ी उपजाऊ होती है क्योंकि उसकी ऊपरी परत में ह्यूमस पाई जाती है। अब ये ह्यूमस क्या होता है, तो ये जो पेड़ पौधे होती हैं उनकी जो पत्तियां होती हैं जब वो गिरते हैं ज़मीन पे तो उन्हें जो है वो सूक्ष्म जीव जो है उनका भक्षण कर लेते हैं और वो सड़ गल के ह्यूमस का रूप ले लेती है। और इन स, उनको सड़ने गलने में जो हेल्प करता है वो आपका करता है सूक्ष्म जीव, जिन्हें अपघटक कहा जाता है। अब इसी में जो आपका कवक हो गया, फिर आपका जो जीवाणु हो गया, ये सारे जो आप घटक के रूप में जाने जाते हैं।
आगे आपको बताया जा रहा है कि ये जो वन है इनका एक और बड़ा यूज है हमारा जो ऑक्सीजन चक्र है उसे मेंटेन रखने में या कार्बन डाइऑक्साइड का जो साइकिल है उसे मेंटेन रखने में। आपको सबको मालूम होगा जो पौधे हैं वो क्या करते हैं, वो कार्बन डाइऑक्साइड का ग्रहण कर लेते हैं और फिर वापस जो है ऑक्सीजन छोड़ते हैं और ऑक्सीजन ये जो मानव ग्रहण करता है और जो मानव कार्बन डाइऑक्साइड छोड़ रहा है फिर वापस जो वो पौधे ग्रहण करते हैं। तो इस तरीके से जो वन है वो गैसों का संतुलन बनाने में अहम योगदान करते हैं। आपको ये भी मालूम होगा कि जो वन है वो प्रकाश संश्लेषण की क्रिया के द्वारा ही जो है ये गैसों का एक्सचेंज करते हैं, ऑक्सीजन और कार्बन डाइऑक्साइड का एक्सचेंज करते हैं और पूरे वायुमंडल में संतुलन बना के रखते हैं। इसके अलावा वृक्ष के बारे में आपको ये भी मालूम है कि ये जो है जड़ से जल को अवशोषित करती है और जलवाष्प के द्वारा जो है जल निर्मुक्त करती है और ये जलवाष्प जो है वापस आपका जो वाटर साइकिल है उसमें चला जाता है। यहाँ पे एक काफ़ी अच्छा लाइन दिया हुआ है कि ये जो वन होते हैं वो हमारे गतिक सजीव इकाई हैं, ठीक है। ये गतिक सजीव इकाई है जो जीवन और जीवन क्षमता से भरपूर होते हैं। आप देख लो ये वन ही जो है मतलब एक छोटा सा बीज से पौधा बना, पौधे जो है वो जलवाष्प क्या बोलते हैं गैस गैसों का जो है वो संतुलन बनाए रखते हैं। उसके बाद जब फिर ये मरते हैं, मतलब इनके पत्तियां मरती हैं तो इनका अपघटन हो जाता है और फिर ये ह्यूमस बन जाता है और वहाँ भी जो है ये काफ़ी फ़ायदेमंद होते हैं बाकी के पौधों के विकास के लिए। तो एक तरीके से ये जो एक सजीव इकाई है, फॉरेस्ट क्या है, एक सजीव इकाई है। तो ये आपको हो सकता है कहीं पूछा जा सकता है। फिर वन जो है आपका भू अपरदन को रोकने में भी सहायता करता है और भूमि की उर्वरा शक्ति भी बनाए रखता है और फिर नदियों को जल की आपूर्ति में भी ये सहायक होता है, साथ ही बाढ़ से भी हमारी रक्षा करता है। तो ये सारे जो है वो फॉरेस्ट के इम्पोर्टेंस बताए गए हैं। अब देखते हैं इसी से रिलेटेड कुछ प्रश्न है उसके बारे में, लेकिन उसके पहले जो है एक ओवरव्यू बताया गया कि अभी तक हम लोगों ने जो जो पढ़ा उसके बारे में बोला जा रहा है। जल के बिना जो है जीवन जीवन संभव नहीं है। जल की तीन अवस्थाएं होती है, बर्फ, जल और बाष्प। फिर आगे बताया गया है कि जल चक्र जो है वो जल की आपूर्ति जल चक्र के द्वारा जल की आपूर्ति बनी हुई होती है। और किस कारण जो है वो जल की कमी हो रही है, तो उद्योगों में तेजी से वृद्धि, बढ़ती जनसंख्या, सिंचाई की वृद्धि और जल का जो कुप्रबंधन है उसके कारण जल में कमी की समस्या देखी गई है। फिर आगे जो है वो फॉरेस्ट के बारे में बताया गया कि बहुत सारे हम लोग फॉरेस्ट प्रोडक्ट का यूज़ करते हैं। फिर जो है वनों के विभिन्न घटक के जो है एक दूसरे पर निर्भर है और उसी का एक एग्जाम्पल जो है हमारा खास श्रृंखला है जिसके बारे में बताया गया। फिर बोला जा रहा है कि मृदा जो है वो वनों की वृद्धि करने और पुनर्जनन में सहायता सहायक होता है। वन जो हमारे मृदा को अपरदन से भी बचाते हैं। ये सारी चीज़ें यहाँ पे बताई गई है। देखते हैं अब इसी से रिलेटेड कुछ प्रश्न है उसे देख लेते हैं। बोला जा रहा है भौम जल प्राप्त करने के लिए डॉट डॉट तथा डॉट डॉट का उपयोग होता है। तो भौम जल प्राप्त करने के लिए किनका उपयोग होता है? तो भौम जल से जो है भौम जल हम लोग प्राप्त करते हैं। एक तो आपका नलकूप हो गया, नलकूप के द्वारा, और दूसरा जो है कुआं का उपयोग करके हम लोग इसे प्राप्त करने के लिए किसका यूज़ करते हैं? नलकूप और कुआं का उपयोग होता है। इसके बाद पूछा जा रहा है जल की तीन अवस्थाएं कौन है? तो एक तो आपका बर्फ हो गया, दूसरा आपका जल हो गया, और तीसरा जो है आपका जलवाष्प हो गया। ये जल की तीन अवस्थाएं होती है। भूमि की जल धारण करने वाली परत क्या कहलाता है? वो आपका जलभर कहलाता है, जलभर कहलाती है। वन से हमें क्या आ, क्या क्या लाभ होता है? तो वन से एक तो हमें मालूम हो गया कि जो इसका वनोत्पाद है, वनोत्पाद हमें प्राप्त हो जाता है। दूसरा ये हमें जो है ऑक्सीजन प्रदान करता है। इसके अलावा आपको मालूम बताया कि ये जो है आपका मृदा क्षरण को भी रोकता है, मृदा क्षरण को भी रोकता है। वन में छयवान पत्तियां और जंतु किसको समृद्ध करते हैं? तो छयवान पत्तियां और जो जंतु है वो आपका जो मिट्टी है, मिट्टी को या फिर ह्यूमस को समृद्ध करती है। सूक्ष्मजीवों द्वारा मृत पादप प्रक्रिया से क्या बनता है? तो ये ह्यूमस बनता है, ह्यूमस बनता है। तो ये जो है इससे रिलेटेड कुछ क्वेश्चन जो है बुक में दिए हुए थे। अब कुछ और क्वेश्चन देख लेते हैं जो इसी के ऊपर आधारित है। जैसे कि हो गया, एक तो वहाँ पूछा बताया गया था विश्व जल दिवस कब मनाया जाता है। हम लोगों ने डिस्कस किया कि जो 22 मार्च है उस दिन जो है विश्व जल दिवस मनाया जाता है। 22 अप्रैल को मालूम हुआ कि अर्थ डे मनाया जाता है, अर्थ डे मनाया जाता है। और जो 5 जून है इस दिन जो है वो विश्व पर्यावरण दिवस मनाया जाता है। अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में कौन मृदु जल का उदाहरण नहीं है, अर्थात कौन जो है आपका खारा जल है। तो आप देख सकते हैं जो सागरीय जल होता है वो आपका खारा जल होता है। फिर आगे पूछा गया जल चक्र की कौन सी अवस्था में पानी सबसे अधिक मात्रा में पाया जाता है? बाष्प में अवस्था में, द्रव अवस्था में, ठोस अवस्था में या इनमें से कोई नहीं। तो जो द्रव अवस्था है उसमें सर्वाधिक पानी जो है वो जल चक्र में पाया जाता है। फिर जल, जल चक्र के कौन से चरण है? बाष्पीकरण, संघनन, वर्षा या और संग्रहण। तो जैसा बताया था कि जो ग्राउंड वाटर होता है, जो सतही जल होता है, वो बाष्पीकरण के द्वारा जो है बाष्प के रूप में ऊपर हो जाते हैं और फिर संघनन होता है, फिर वर्षा होता है और वर्षा के बाद जो है इसी का संग्रहण होने के बाद ये नदी में पहुंचते हैं और फिर समुद्र में पहुंचते हैं। तो ये सारी प्रक्रिया जो है वो आपका जल चक्र का होता है। तो इसका ऑप्शन नंबर ए जो है वो सही हो जाएगा। फिर आगे पूछा जा रहा है जल चक्र में पानी की गति को कौन सी मुख्य प्रक्रियाएं प्रभावित करती है? बाष्पीकरण, संघनन, वर्षा या सभी विकल्प। तो इसका सही आंसर हो जाएगा सभी विकल्प। बाष्पीकरण, संघनन और वर्षा ये तीनों जो है वो जल चक्र में पानी की गति को प्रभावित करती है।
फिर आगे पूछा गया जल चक्र का महत्व क्या है? यह पृथ्वी पर जीवन को बनाए रखने के लिए आवश्यक है, जलवायु को नियंत्रित करने में मदद करता है या मिट्टी को उपजाऊ बनाने मदद करता है? सभी विकल्प सही है। तो ऑप्शन नंबर डी जो है सही हो जाएगा, क्योंकि देखो जीवन को बनाए रखने में तो ये हेल्प करता ही है, जलवायु को नियंत्रित करने में मदद करता है क्योंकि जो जलवाष्प होते हैं वो जो है टेम्परेचर को मेंटेन करते हैं, जिससे मौसम और जलवायु दोनों जो है वो नियंत्रित होता है। इसके अलावा जब ये वापस पृथ्वी पे आते हैं वर्षा के रूप में तो ये मिट्टी को उपजाऊ बनाने में भी मदद करता है। फिर है जल चक्र को प्रभावित करने वाले कौन से कारक है? सूरज का प्रकाश, तापमान, वायु या सभी विकल्प। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, सूरज का प्रकाश तो है ही, उसी के कारण टेम्परेचर जब बढ़ता है तो जलवाष्प होता है। और वायु भी इम्पोर्टेंट है क्योंकि जो है बादल जो बनते हैं तो उन बादलों को जो है छोटे बादलों को जब ये बड़े बादल का रूप लेते हैं तो वहाँ पे जो है वायु हेल्प करता है। और भी जो है जो बाष्प उनकी क्रिया है वहाँ भी जो है वायु हेल्प करती है। तो ओवरऑल इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। फिर पूछा जा रहा है भूमिगत जल क्या है? वन और जंगलों में पानी का संग्रह, भूमि के नीचे बहने वाला पानी, भूमि पर पानी के संचयन की प्रक्रिया या भूमि के ऊपर स्थित जल। तो देखो भूमि के नीचे बहने वाला जो पानी है उसी को हम लोग भूमिगत जल कहते हैं। फिर पूछा जा रहा है भूमिगत जल को संरक्षित करने के लाभ क्या हैं? जल संरक्षण, वन और जंगल के लिए उपयुक्त पानी की आपूर्ति, सिंचाई के लिए पानी की उपलब्धता, ये सभी विकल्प। तो यहाँ भी जो है सारे ऑप्शन सही हो जाएंगे, अर्थात ऑप्शन नंबर डी जो है सही आंसर होगा। फिर पूछा जा रहा है भूमि के अंदर जल के रिसाव को क्या कहते हैं? तो भूमि के अंदर जल के रिसाव को जो है वो अंतःस्यंदन करते हैं, अर्थात इनफिल्ट्रेशन करते हैं, इसी को रिसाव भी बोला जाता है, रिसाव, ठीक है। तो ये आप याद रखिएगा, इनफिल्ट्रेशन क्या होता है, भूमि के अंदर जल के रिसाव को कहते हैं। फिर पूछा जा रहा है बिहार का सर्वाधिक वर्षा वाला जिला कौन सा है? दरभंगा, पटना, भागलपुर या किशनगंज। तो उत्तरी बिहार में अगर देखें तो उत्तरी बिहार का किशनगंज जो है सर्वाधिक वर्षा वाला जिला है और ये पूरे बिहार में सर्वाधिक वर्षा यहीं दर्ज की जाती है। फिर बिहार में सबसे कम वर्षा वाला जिला कौन सा है? अररिया, औरंगाबाद, मुंगेर और भोजपुर। तो इसका सही आंसर हो जाएगा औरंगाबाद। औरंगाबाद में जो है सबसे कम मात्रा में बारिश देखी जाती है। फिर पूछा जा रहा है बरेला अभ्यारण्य कहाँ स्थित है? वैशाली, मुंगेर, गया या रोहतास। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ये वैशाली में स्थित है बरेला अभ्यारण्य। मुंगेर में कौन है? तो मुंगेर में आपका जो है भीम बांध है, भीम बांध अभ्यारण्य। गया में जो है गौतम बुद्ध अभ्यारण्य देखने को मिलेगा और रोहतास में जो है आपको कैमूर अभ्यारण्य देखने को मिलेगा। और पश्चिम चंपारण में जो है वाल्मीकि टाइगर रिजर्व या वाल्मीकि अभ्यारण्य है, है। फिर अगला है कि खाद्य श्रृंखला में कितने स्तर होते हैं? एक, दो, तीन या चार। देखो आ, मैंने बताया था कि ऐसे तो कई लेवल हो सकते हैं, लेकिन जो मेनली माना जाता है वो तीन स्तर माना जाता है। एक आपका उत्पादक का, ठीक है, उत्पादक, उसके बाद प्राथमिक उपभोक्ता, उसके बाद जो है द्वितीय उपभोक्ता, सेकेंडरी उपभोक्ता। तो ये जो है मेनली ये तीन चरण माने जाते हैं खास श्रृंखला के। और खास श्रृंखला में जो एनर्जी का फ्लो है वो एक ही डायरेक्शन में होता है और हर एक लेवल पे जो एनर्जी है वो उसमें दस परसेंट की कमी आ जाती है। ठीक है, दस परसेंट की कमी आती है। फिर आगे पूछा जा रहा है खास श्रृंखला के प्राथमिक सदस्य को क्या कहा जाता है? तो खास श्रृंखला का जो प्राथमिक सदस्य है वो उत्पादक होता है। जो वृक्ष या पौधे होते हैं वो आपका प्राथमिक सदस्य माना जाता है और वो क्या होंगे तो वो आपके उत्पादक होंगे। फिर खास श्रृंखला में एक उच्चतम सदस्य के बाद आने वाला सदस्य को क्या कहा जाता है? तो देखो खास श्रृंखला में क्या है कि एक उच्चतम सदस्य के बाद आने वाला सदस्य, तो ये आपका जो है उपभोक्ता हो जाएगा। ठीक है, जो उच्चतम सदस्य के बाद आने वाला सदस्य है वो आपका उपभोक्ता ही होता है। उसके बाद है खास श्रृंखला का सबसे निचला सदस्य कौन सा माना जाता है? तो खास श्रृंखला का सबसे निचला जो सदस्य है वो आपका यहाँ पे प्रोटोजोआ आ जाएगा। प्रोटोजोआ ये आपका क्या है, अपघटक होते हैं। अपघटक, अपघटक जो है ये आपके सबसे निचले स्तर में आ जाएंगे, जो कि जो मरे हुए पौधे और जीव जंतु हैं उनको जो है भक्षण करने का काम करता है। आगे पूछा जा रहा है खास श्रृंखला की संरचना का अध्ययन करने के लिए किस विज्ञान का उपयोग किया जाता है? जीव विज्ञान, भूगर्भ विज्ञान, खाद्य विज्ञान या उपभोक्ता विज्ञान। तो ये आपका जीव विज्ञान के अंतर्गत ही आता है। फिर अपघटक कौन होते हैं? अपघटक वे जीव जो मृत पदार्थों का अपघटित करते हैं जैसे कवक और बैक्टीरिया, वे जीव जो उत्पादकों को खाते हैं जैसे जानवर, या वे जीव जो अन्य उपभोक्ताओं को खाते हैं। तो इसका सही आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ए, अपघटक वे हैं जो जो जीव जंतु या मृत पदार्थों को अपघटित करते हैं। तो उम्मीद है कि आपको जो है ये कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया होगा और इसमें जो भी चीज़ें थी वो कोशिश किया गया आपको अच्छे से बताने का। तो मिलते हैं हम लोग अगले लेक्चर में। अगला जो चैप्टर होगा उसे हम लोग अच्छे और अच्छे से देखने का प्रयास करेंगे। तो इस वीडियो में इतना ही। Thanks for watching. अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा तो आप इसे लाइक करें, अपने दोस्तों के भी शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें। Thank you.